गुड मॉर्निंग U.K.G class, कैसे हैं आप बच्चों? आज आपका हिंदी का टर्न है तो चलिए हिंदी की बुक निकालिए। हम पढ़ रहे थे आपकी रॉ रेफ का प्रयोग, यानी कि जो आपका रॉ है उसकी मात्रा का प्रयोग। ओके, ये हमने पढ़ लिए थे दो अक्षर में, तीन अक्षर में, चार अक्षर में। अब हम पढ़ेंगे आपका पाठ, जो आपके रेफ की मात्रा वाले शब्द हैं, इस पाठ में वो मात्रा लगा रखी है। तो आप देखिए, पढ़ो व लिखो। ओके, सूर्य सदा पूरब दिशा में उगता है। धर्मवीर सूर्य सूर्य के उगने से पूर्व उठ जाता है। देखिए फर्स्ट लाइन, उठ जाता है। फिर गर्मी, वर्षा व सर्दी तीनों ऋतुओं में उसका यही नियम है। यानी कि जो धर्मवीर है वो सूरज, यानी कि जो आपका सूर्य भगवान होता है, उससे पहले क्या करता है? सूरज के उगने से पहले उठ जाता है। वो गर्मी, वर्षा, सर्दी तीनों जो ऋतुएँ होती हैं, उन ऋतुओं उन ऋतुओं में उनका क्या है, ये रोज का नियम है सुबह उठना। ओके, सबसे पहले वह सूर्य भगवान की पूजा अर्चना करता है। ओके, जो धर्मवीर हैं ये आपका सूर्य भगवान हो गया, ये उनकी क्या करता है, वो पूजा अर्चना करता है। वह धर्म कर्म को बहुत मानता है। यानी कि जो धर्मवीर हैं वो धर्म और कर्म को बहुत मानते हैं। वह बहुत ही कर्मठ कृषक है, यानी कि वो बहुत ही कर्मठ यानी कि मेहनती किसान है। कृषक किसको बोलते हैं? किसान को। ओके, गर्मी की ऋतु में मौसम बहुत गर्म होता है। जो जब गर्मी पड़ती है तो क्या क्या होता है उस समय मौसम गर्म होता है। हम ठंडे पेय पदार्थों का सेवन करते हैं। गर्मी में हम क्या करते हैं? ठंडे पानी पीते हैं, कोल्ड ड्रिंक पीते हैं, यानी कि जो आपका जूस होता है, ठंडा ठंडा जूस पीते हैं। ओके, फिर आगे बढ़ते हैं। उसके बाद वर्षा ऋतु आती है। उसके बाद क्या आता है? गर्मी के बाद क्या आती है? वर्षा, यानी कि बारिश का मौसम आता है। खूब वर्षा होती है। और क्या है, जब बारिश का मौसम होता है तो बारिश भी बहुत होती है। चारों ओर जल ही जल हो जाता है। चारों ओर मतलब हमारे जो चारों भूमि में क्या हो जाता है? जल ही जल हो जाता है। ओके, अब आगे बढ़ते हैं। सर्दी की ऋतु में बहुत अधिक ठंडा सॉरी बहुत अधिक ठंड पड़ती है। जब सर्दी का मौसम आता है, यानी कि आपका विंटर, सर्दी में हम विंटर बोलते हैं, तो उस समय क्या होता है? ठंड बहुत पड़ती है। सर सर्दी, ठंड से बचने के लिए हम गर्म कपड़े पहनते हैं। ठंड से बचने के लिए हम क्या क्या पहनते हैं? स्वेटर पहनते हैं, टोपी पहनते हैं, सॉक्स पहनते हैं, जुराब, मोजे जिनको कहते हैं। सर में आ, आपका जो कॉटन का साफा होता है उसे पहनते हैं। ओके, ये ऋतुएँ नियम से हर वर्ष आती हैं और जा जाती रहती हैं। यानी कि जो ये ऋतुएँ आती हैं नियम से हर वर्ष आती जाती रहती हैं। यानी कि जब एक बार गर्मी आ गई, फिर सर्दी आ गई, फिर बारिश का मौसम आ गया, पतझड़ आ गया, तो ये क्या है? ये नियम क्या रहता है? हर साल चेंज होता रहता है। यानी कि एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक एक बार गर्मी आ गई, फिर बारिश का मौसम आ गया, फिर सर्दी का मौसम आ गया। तो ये नियम क्या रहता है? आती और जाती रहती है। तो ये क्या था हमारा पाठ था। आप भी इसको रीडिंग कीजिए कीजिएगा। ओके, तो इसमें हम हमारी कौन सी मात्रा थी? रेफ की मात्रा। अब हम कुछ प्रश्न करते हैं।
ओके? देखिए देखिए आपने क्या सीखा? अभी आपने पाठ पढ़ा, उससे पहले आपने रेफ की मात्रा वाले शब्द शब्द पढ़े। तो अब हम प्रश्न करते हैं, चित्र पहचान कर नाम लिखो। आपने क्या करना है, यहाँ पे आपको पिक्चर्स बना के दे रखे यानी कि चित्र बना के दे रखे हैं। तो आपने क्या करना है, नीचे से उनका नाम लिखना है। पहला चित्र है आपका दर्पण। दर्पण मतलब शीशा, जिसे हम आईना भी कहते हैं। तो नीचे से क्या है, द, र, प, ण, दर्पण। ओके? तो जो रेफ की मात्रा है वो दो वर्णों के बीच में आती है उच्चारण में और लगती किसके है? दूसरे वाले वर्ण के ऊपर। ओके? फिर देखिए, श, र, प, सर्प, यानी कि सांप। फिर यहाँ पे देखिए बेटा, क्या है? पार्क। पा, र, क, पार्क। अब जिस वर्ण में मात्रा होती है तो वर्ण के बाद वाले वर्ण में आपकी रेफ की मात्रा ऊपर लगेगी। ओके? फिर देखिए ये क्या है? पार्क। फिर देखिए मु, र, गी, मुर्गी। अब देखिए यहाँ पे ई की मात्रा है तो ई की मात्रा के बाद आपकी रेफ की मात्रा लगी। ओके? फिर आपका यहाँ पे पहाड़ सा बना है तो उसको क्या कहते हैं हम? पर्वत। ओके? प, र, व, त, पर्वत। फिर यहाँ पे देखिए त्योहार मना रहे हैं ना तो उसको क्या बोलते हैं हम? पर्व। प, र, व, पर्व। ओके? फिर देखिए आपका यहाँ पे यहाँ पे आपका सूरज सा बना है तो क्या लिखेंगे हम? सु, र, या सूर्य। ओके? फिर देखिए यहाँ पे आपकी किसकी पिक्चर्स बनी है? न, र, श, नर्स, यानी कि जो मरीजों की सेवा करती है, उन्हें दवाई दवाई पिलाती है, उनका देखभाल करती है। ओके? तो ये क्या था? आपने चित्र पहचान का नाम लिखना था।
पहला वाला। दूसरा वाला देखिए, रेफ की मात्रा लगाकर ठीक शब्द बनाओ। अब देखिए बच्चों, ये वाला आप खुद करेंगे। इसमें आपने क्या करना है, रेफ की यानी कि रो, आधा इसका आधा रो का आधा रूप होता है रेफ। ओके, तो आपने इसका मात्रा लगानी है। रेफ की मात्रा आपके वर्ण के ऊपर लगती है, तो आपने इन शब्दों में क्या लगानी है, रेफ की मात्रा लगानी है। जैसे यहाँ पे देखिए, एक मैं आपको बता देती हूँ। पहला ग, अब देखिए इसमें लगा नहीं है ग व। ओके, तो क्या करेंगे, ग रो, जो रेफ की मात्रा है आपका बीच में होगा, वो वो के ऊपर आपकी रेफ की मात्रा लगी तो क्या हो गया, गर्व। देखिए ग पढ़ेंगे कैसे हम, ग र व गर्व। ओके, तो आपने इस प्रकार इसमें रेफ की मात्रा लगानी है इन शब्दों में और सही शब्द को यहाँ पे लिखना है। ओके, अब देखिए आपका तीसरा वाला क्वेश्चन है, सही शब्द छांटकर खाली जगह भरो। यहाँ पे आपको ब्रैकेट के अंदर दो शब्द दे रखे हैं, उनमें से जो सही शब्द होगा आपने खाली स्थान जो जो खाली स्थान दे रखे हैं आपको, तो उसमें आपने इसको लिखना है। तो देखिए सबसे पहला है क, हिमालय डैश डैश बर्फ का घर है। जो हिमालय जो हिमालय है वहाँ क्या रहती है, बर्फ गिरी रहती है, तो वो क्या है, बर्फ का घर है। तो आपको ऑप्शन दे रखे हैं पर्वत और दर्शन दर्शन। तो सही आंसर क्या होगा आपका, पर्वत। प र व तो पर्वत। ओके, हिमालय पर्वत बर्फ का घर है। फिर ख देखिए, हाथी की जट डैश डैश से पूरा वन दहल गया। जब हाथी आवाज़ करता है तो उसके आवाज़ से पूरा वन क्या हो गया, दहल गया। तो ऑप्शन में है आपका गरजना और दर, दर्जन। ओके, तो क्या होगा सही ऑप्शन, ग र ज न, गर्जन। ओके, हाथी की गर्जन से पूरा वन दहल गया। इससे पहले थोड़ा सा मिस्टेक हो गई थी, उसके लिए सॉरी। यहाँ पे गर्जन है वो, ओके। तो हाथी की गर्जन से पूरा वन दहल गया। फिर गौ, बच्चे डैश डैश में खेलते हैं। अब बच्चे हैं, छोटे छोटे बच्चे कहाँ खेलते हैं? आपको ऑप्शन में है पार्क और बर्फ। बच्चे पार्क में खेलते हैं। सही ऑप्शन क्या है आपका? पार्क, पा र को, पार्क, ओके। फिर घ, डैश डैश ने रोगी को दवाई पिलाई। अब रोगी को जो मरीज होता है उसको दवाई कौन पिलाता है? हाँ, एक तो आपका डॉक्टर पिलाता है और दूसरा ऑप्शन में है नर्स और दूसरा पर्स। सही ऑप्शन क्या है? नर्स, न र श, नर्स। तो ये क्या है आपके थ्री प्रश्न हैं जो आपने करने हैं, ओके। ये दूसरा वाला वन, वन वाला और थ्री वाला मैंने आपको करके दे रखा है। दूसरा वाला आप खुद करेंगे जिसमें रेफ की मात्रा आपने लगाना है। इसको आपने क्या करना है? होमवर्क में करना है। क्या करना है? होमवर्क में। बाकी आप इसको बुक में ही करेंगे, ओके। ये वाला काम सारा बुक में करना है आपने। और पाठ की रीडिंग यानी कि पाठ को पढ़ना है, ओके, पढ़ने की कोशिश करना है और रेफ की मात्रा वाले शब्द याद करने हैं, ओके। तो आप अपना पढ़ाई कीजिए, अच्छे से कीजिए, ओके।